तो फ्रेंड, क्या आप भी चाहते हैं किसी और के WhatsApp को अपने फ़ोन में चलाना? तो फ्रेंड, इस video को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। Hello and welcome friend, my name is Mohammad Ashraf और आप सभी को स्वागत है हमारे YouTube channel Asraf tech पे। फ्रेंड, आज मैं WhatsApp का कुछ ऐसा सेटिंग के बारे में बतलाने वाला हूं जिससे फ्रेंड आप किसी का भी WhatsApp को अपने फ़ोन में चला सकते हैं, किसी का भी WhatsApp को अपने फ़ोन में एक्सेस कर सकते हैं, वो भी फ्रेंड उसे पता लगे बिना। जी हाँ फ्रेंड, उसे कुछ भी पता नहीं लगेगा कि उसके WhatsApp को आप हैक करके रखे हो, उसका WhatsApp आप पूरा देख रहे हो, उसका WhatsApp आप चला रहे हो। तो फ्रेंड, ये किस तरह वर्क करती है, तो फ्रेंड video को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें, तभी आपको समझ में आएगा ये कैसे होता है, ये किस तरह किया जाता है। फ्रेंड, अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो फ्रेंड, अभी आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपना दोनों फ़ोन ले लिया है। उसके बाद फ्रेंड मैं अभी इस फ़ोन को इस फ़ोन पे कन्वर्ट करके दिखलाऊंगा, यानी फ्रेंड मैं इस WhatsApp को अभी इस फ़ोन में लेके दिखलाऊंगा। तो फ्रेंड, इसे इस मोबाइल पे आपको समझ में कुछ नहीं आएगा कि ये जो WhatsApp है आपका हैक हो गया है, ये WhatsApp आपको कोई और देख रहा है, वो भी फ्रेंड आपको पता नहीं लगेगा। तो फ्रेंड किस तरह ये वर्क करती है, तो सबसे पहले फ्रेंड आपको प्ले स्टोर पे चले जाना है। प्ले स्टोर पे जाने के बाद फ्रेंड आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है जिसका नाम है WhatsApp. तो फ्रेंड इस एप्लीकेशन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे भी दे दिया है, वहां से जाके फ्रेंड आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड चलिए हम यहाँ से अपना एप्लीकेशन ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारा जो एप्लीकेशन है वो ओपन हो चुका है। उसके बाद फ्रेंड इस WhatsApp को इस WhatsApp पे ले जाने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले फ्रेंड ऊपर में ही जो ऑप्शन देख पा रहे होंगे इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो फ्रेंड एक यहाँ पे क्यूआर कोड आ जाएगा, जिस क्यूआर कोड को फ्रेंड आपको इस फोन से स्कैन करना है। तो फ्रेंड आप जिस किसी का भी WhatsApp को अपने फ़ोन में चलाना चाहते हैं, सबसे पहले फ्रेंड आप उसका एक बार फ़ोन ले लें। उस फ़ोन लेने के बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे ऐसा एक क्यूआर कोड को ले लेना है जो मैंने तरीका बतलाया। उसके बाद फ्रेंड आप यहाँ पे जो थ्री डॉट देख पा रहे होंगे इस पर आपको एक बार क्लिक करना है। तो फ्रेंड इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो फ्रेंड यहाँ पे आपको तीसरे नंबर पर जो ऑप्शन आता है उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड आप देख सकते हैं आपका जो कैमरा है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड आपको क्यूआर कोड को इसके ऊपर रख देना है। तो फ्रेंड उस पर आप जैसे ही रखेंगे तो ये क्यूआर कोड ये फ़ोन से एक्सेस हो जाएगा और आपको जो ये WhatsApp है अभी इस फ़ोन पे चला जाएगा। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारा जो WhatsApp है अभी इस फ़ोन पे आ गया है। तो फ्रेंड आप पहले ही में जो चैटिंग देख पा रहे होंगे वो चैटिंग अभी इसमें भी शो कर रहा है। तो फ्रेंड यहाँ से आप इस WhatsApp को पूरा देख पाएंगे कि कौन सा कौन सा चैटिंग होता है, क्या क्या बात होता है। तो फ्रेंड इसी तरह आप भी किसी का भी WhatsApp को अपने फ़ोन में ले सकते हैं, अपने फ़ोन पे चला सकते हैं। फ्रेंड अगर आपको आज का ये video पसंद आया है तो video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ फ्रेंड नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर प्रेस कर लें ताकि हमारे आने वाली video सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं अगले किसी video पे।